तो दोस्तों, दिवाली आने वाली है और दिवाली में हम नमकीन बनाते हैं। तो चलिए आज हम बनाएंगे poha chivda namkeen, जो कि मार्केट में बहुत महंगी रेट में मिलती है। इसको हम घर में बनाएंगे बहुत ही सस्ते में और बहुत ही सिंपल तरीके से फटाफट से बनाएंगे और इसको हम फटाफट बना लेंगे और ये बहुत ही टेस्टी बनती है। चलिए फिर वीडियो स्टार्ट करते हैं। Welcome to my channel Anjali yummy tummy kitchen. तो poha chivda namkeen बनाने के लिए सबसे पहले हम इसका मसाला बना लेंगे। मैंने लिया हाफ टी स्पून नमक, हाफ टी स्पून काला नमक, हाफ टी स्पून लाल मिर्च पाउडर, हाफ टी स्पून हल्दी और मैंने लिया है हा-, ए वन टीस्पून चाट मसाला। और हम इसमें डालेंगे हाफ टी स्पून आमचूर पाउडर, काली मिर्च पाउडर हाफ टी स्पून, जीरा पाउडर वन टीस्पून। फिर हम इसमें डालेंगे चीनी का पाउडर टू टेबल स्पून और हम डालेंगे वन टीस्पून सौंफ का पाउडर और इन सभी को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मैं खट्टी मीठी और तीखी नमकीन बना रही हूँ। अगर आपको ये खट्टा मीठा तीखा टेस्ट ना पसंद हो तो आप अपने अनुसार इसको एडजस्ट कर सकते हैं। आप इसमें मीठा ना पसंद करते हो तो मीठा मत डालिएगा। फिर मैंने लिया है पोहा, जिसे हम चिड़वा कहते हैं। मैंने दो कप लिया है। उसको मैंने एक चलनी से छान लिया है ताकि इसमें जो इम्प्योरिटी है वो सारी इसकी निकल जाए। फिर हम इसको एक चलनी में थोड़ा-थोड़ा पोहा डालेंगे और हम इसको गरम तेल में इसको हम इस तरह तल लेंगे और फिर एक स्पून से भी हम इसको चला लेंगे और इसको हम एक टिश्यू लगे हुए एक बर्तन में निकाल लेंगे। और जो हमने मसाला बना के रखा है वो मसाला भी हम वन टीस्पून इसमें डाल के मिक्स कर देंगे, क्योंकि गरम-गरम नमकीन में ये अच्छे से मिक्स हो जाएगा और इसके मसालों में कच्चापन भी नहीं आएगा। इसी तरह हम और भी अपने चिड़वा को तल लेंगे। देखिए मैंने और भी पोहा तल लिए हैं और इसको भी हम चम्मच से अच्छे से मिक्स कर देंगे ताकि ये कहीं पे भी कच्चा ना रह जाए। इसी तरह हम सारे पोहा तल के तैयार कर लेंगे। फिर मैंने लिए हैं मखाने। मखाने को भी हम इस, इसको फ्राई कर लेंगे। इस तरह मखाने बिल्कुल क्रिस्पी हो जाएंगे और इनको भी हम निकाल लेंगे। फिर मैंने लिए हैं मूंगफली, पीनट्स लिए हैं, उसको भी हम फ्राई कर लेंगे। इसको हमें लो मीडियम गैस में ही फ्राई करना है, क्योंकि इनको थोड़ा सा, क्योंकि हमने कच्चे मूंगफली लिए हैं तो इनको प-, थोड़ा सा पकने में टाइम लगेगा। बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, लेकिन फिर भी इसको हम मीडियम गैस पे रखेंगे। देखिए हमारे मूंगफली भुन गए हैं, इनको हम निकाल लेंगे। फिर हम इसमें लेंगे बादाम। बादाम को भी हम फ्राई कर लेंगे।
आप इसमें ड्राई फ्रूट्स अपने अनुसार डाल सकते हैं, आपको जो पसंद हो वो आप एक्स्ट्रा डाल सकते हैं और जो आपको ना पसंद हो वो आप स्किप भी कर सकते हैं। फिर हमने काजू लिए हैं, इनको भी हम फ्राई कर लेंगे। इनको हमें बहुत हल्का फ्राई करना है क्योंकि ये बहुत जल्दी डार्क हो जाएंगे तो फिर इनका टेस्ट बिगड़ जाएगा। फिर अब मैंने किशमिश ली है, किशमिश को भी हम फ्राई कर लेंगे। किशमिश भी हमारी बहुत जल्दी फटाफट से ये फ्राई हो जाती हैं, इनको भी हम निकाल लेंगे। फिर मैंने लिए हैं कद्दू के बीज, ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी होते हैं और ऐसे तो हम इनको नहीं खा सकते, तो हम इसको अपने नमकीन में ही डालेंगे ताकि इसके हेल्थ बेनिफिट मिले हमें। इसको भी मैंने डाल के इनको फ्राई कर लिया है, इसको भी हम निकाल लेंगे। फिर मैंने लिए हैं ढेर सारे करी पत्ते, इससे हमारे नमकीन में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। इन्हें भी हम तल लेंगे और क्रिस्पी होने तक हम इसको फ्राई करेंगे। जब तक ये क्रिस्पी नहीं हो जाते हमें इनको फ्राई करना है, वरना ये हमारे नमकीन को ख़राब भी कर सकते हैं अगर गीले रह गए तो। देखिए इसमें कितनी अच्छी आवाज़ आ रही है ना, ये कुरकुरे क्रिस्पी हो गए हैं। फिर जो हमने सारे ये ड्राई फ्रूट्स जो हमने तल के रखे हैं, इनमें भी हम मसाला डाल के इनको मिक्स कर देंगे। आप इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स की क्वांटिटी अपने अनुसार कम ज़्यादा कर सकते हैं और जो चाहे आप डालिए और जो आपको नापसंद हो वो आप स्किप भी कर सकते हैं। देखिए मैंने इसको अच्छे से मिक्स लिया कर लिया है। अब हम एक लेंगे बड़ी सी बर्तन, कोई भी आप बड़ी सी परात, कढ़ाई कुछ भी ले सकते हैं। मैंने उसमें सारे पोहा डाल लिए हैं। अब हम सारी चीज़ इसमें असेंबल करेंगे, अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे ताकि मसाले हमारे सारे अच्छे से मिक्स हो जाएं। फिर हमने जो ड्राई फ्रूट्स फ्राई करके रखे थे वो भी हम इसमें डाल के मिक्स कर देंगे और जो हमने करी पत्ता फ्राई करके रखे थे इनको भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। देखिए हमारे करी पत्ता एकदम क्रिस्पी हो गए हैं। अब इनको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे। ये नमकीन बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी है। फिर जो बचा हुआ हमारा मसाला था वो भी हम इसमें मिक्स कर देंगे। इस स्टेज पे आप अपनी नमकीन को टेस्ट करके भी देख सकते हैं। अगर आपको नमक, मिर्च, खट्टा कुछ भी कम ज़्यादा लगता है तो आप उसको एडजस्ट कर सकते हैं। अगर आपको नमक इसमें थोड़ा ज़्यादा हो जाता है नमक मिर्च, तो आप थोड़े से पोहा फ्राई करके और मिला दीजिए और अगर नमक कम लगता है तो आप इसमें थोड़ा और ऐड कर सकते हैं। फिर जो ये जब बिल्कुल ठंडी हो जाए तब हम इसको किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के रख लेंगे और इसको हम डेढ़ दो महीने तक बड़े आराम से हम इसको बाहर रख के भी खा सकते हैं। ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है, क्योंकि दिवाली के टाइम पे तो हमें इतना टाइम नहीं मिलेगा कि हम नमकीन बना पाए, तो हम इसको अपने सफाई के साथ साथ, क्योंकि हमें घर की भी क्लीनिंग करनी होती है, तो उसके साथ साथ हम पहले से ही अपना थोड़ा थोड़ा ये चीज़ें बनाते चलेंगे। तो ये नमकीन आप सबसे पहले बना के रख लीजिए, ये दिवाली तक बिल्कुल ख़राब नहीं होगी।
तो लीजिए, हमारी टेस्टी सी नमकीन बनके तैयार है। अगर ये नमकीन का वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इसको लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.